Everyone, welcome to MEDICO DYNAMIC। और आज अपन anatomy physiology का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सिस्टम पढ़ने वाले हैं, जिसको अपन renal system या फिर urinary system भी बोलते हैं। तो इस वीडियो में आज अपन बात कर रहे होंगे renal system के इंट्रोडक्शन के बारे में, kidney के इंट्रोडक्शन के बारे में, ऑर्गन एसोसिएटेड विद kidney के बारे में और macroscopic जिसको अपन ग्रॉस स्ट्रक्चर ऑफ kidney भी बोलते हैं उसके बारे में। तो बिना टाइम वेस्ट करे अपन डायरेक्ट वीडियो पे चलते हैं। Renal system मेनली चार ऑर्गन से मिलकर बना हुआ है, जिसमें सबसे पहला है kidney, सेकेंड है यूरेटर, थर्ड है यूरिनरी ब्लैडर और फोर्थ है यूरेथ्रा। तो अपन सबसे पहले डायग्राम पे नज़र डालते हैं। डायग्राम में देखिएगा जो ये ग्रीन कलर से हाईलाइट किया हुआ है ये सबसे पहला ऑर्गन है kidney, उसके बाद ये है यूरेटर, फिर है यूरिनरी ब्लैडर और फिर है यूरेथ्रा। तो अब तक अपन को डायग्राम देख के इतना तो समझ में आ गया renal system consist of four organ या फिर फोर पार्ट्स, जिसमें फर्स्ट है kidney जो कि यूरिन फॉर्मेशन का काम करेगी, सेकंड है यूरेटर जिसके थ्रू यूरिन kidney से लेकर ब्लैडर तक जाएगा, थर्ड है यूरिनरी ब्लैडर जो कि स्टोरेज ऑफ यूरिन का काम करेगी और फोर्थ है यूरेथ्रा जिसके थ्रू यूरिनरी ब्लैडर से लेकर बॉडी के बाहर तक यूरिन जाएगा। तो अब अपन इसमें सबसे पहले ऑर्गन को पढ़ने वाले हैं जो कि है kidney. तो अपन सबसे पहले kidney के कुछ फंक्शंस पढ़ लेते हैं। तो इसमें आपको मेन पांच फंक्शन को याद रखना है जिनको अपन बाद में डिटेल में पढ़ेंगे। तो पहला फंक्शन है फॉर्मेशन ऑफ यूरिन। अपन सबको पता है कि kidney ब्लड फिल्टर करके यूरिन का फॉर्मेशन करती है। सेकंड है water and electrolyte imbalance. Third है एक्सक्रीशन ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स, मतलब जो वेस्ट प्रोडक्ट्स है वो यूरिन के थ्रू बाहर जाते हैं। फोर्थ है production and secretion of erythropoietin. अब जो इरिथ्रोपोइटिन होता है ये स्टिमुलेट करता है आरबीसी के फॉर्मेशन के लिए, ये अपन बाद में पढ़ेंगे डिटेल में पूरा। अब लास्ट पॉइंट है प्रोडक्शन ऑफ रेनिन। तो ये जितने भी अपन ने अभी फंक्शन बताए इनको लास्ट में अपन डिटेल में पढ़ेंगे, इनके ऊपर प्रॉपर एक वीडियो आएगा। अब kidney की इंट्रोडक्शन की बात करें तो it is a paired organ. अपन सबको पता है kidney दो होती है, तो अपन फर्स्ट लाइन ये लिख सकते हैं it is a paired organ. Second point जो इसका होता है शेप। तो आप सबने बीन का शेप देखा होगा और kidney का भी डायग्राम में शेप देखा होगा, ये थोड़े सिमिलर से हैं, तो इसको अपन ये बोल सकते हैं it is a bean shaped organ. अब थर्ड आता है इसका कलर। तो डायग्राम में देख के आपको पता लग गया होगा कि ये रेडिश ब्राउन कलर की है, तो इसका कलर है रेडिश ब्राउन। अब फोर्थ पॉइंट आता है डायमेंशन। तो जो इसके डायमेंशन है वो है twelve into six into three centimetre, कि मतलब ट्वेल्व सेंटीमीटर तो लॉन्ग है, सिक्स सेंटीमीटर इसकी विड्थ है जो कि ब्रेथ भी बोलते हैं, और जो थ्री सेंटीमीटर है वो इसकी थिकनेस है। अब फिफ्थ पॉइंट अगर इसके वेट की बात करें तो वो है वन फिफ्टी ग्राम। अब सिक्स्थ पॉइंट पे चलते हैं पोजीशन। तो इसकी जो पोजीशन है वो टी ट्वेल्व से लेकर एल थ्री तक है, जो वर्टिब्रा होता है अपनी वर्टिब्रल कॉलम, उसमें थोरेसिक ट्वेल्व से लंबर थ्री तक इसकी पोजीशन है। और अपन एक पॉइंट और लिख सकते हैं इंट्रोडक्शन में कि जो राइट kidney होती है वो लेफ्ट kidney से थोड़ा नीचे होती है, तो इसको अपन लिख सकते हैं right kidney slightly lower than left kidney. अब इसका रीज़न आपको मैं बताता हूँ, क्योंकि जो राइट kidney होती है उसके ऊपर की तरफ होता है लीवर, तो लीवर की वजह से वो थोड़ा सा राइट kidney नीचे की तरफ होती है। तो अब अपन पढ़ लेते हैं स्ट्रक्चर एसोसिएटेड विद kidney के बारे में। इसका मतलब क्या होता है कि kidney के आसपास कौन से स्ट्रक्चर्स हैं, मतलब kidney के ऊपर क्या है यानी उसके सुपीरियर में क्या है, kidney के आगे क्या है मतलब उसके एंटीरियर में क्या है, kidney के पीछे क्या है मतलब उसके पोस्टीरियर में क्या है। तो अब आपको एक स्क्रीन में डायग्राम दिख रहा होगा। इस डायग्राम में सबसे पहले अपन सुपीरियर पे देखते हैं। सुपीरियर मतलब ऊपर। तो दोनों kidney के ऊपर देखिएगा कि एक स्ट्रक्चर बना हुआ है कोन शेप का, इसको बोलते हैं अपन एड्रेनल ग्लैंड या फिर सुप्रा renal ग्लैंड। अब अगर एंटीरियर की बात करें तो अगर आपने डाइजेस्टिव सिस्टम सही से पढ़ा होगा तो आपको ये समझ में आएगा कि राइट kidney के आगे होता है लिवर, ड्यूडेनम, हेपेटिक फ्लेक्सर जो कि लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, और स्मॉल इंटेस्टाइन। वहीं अगर अपन लेफ्ट kidney की बात करें तो उसमें होगा स्टमक, स्प्लीन, पेनक्रियाज, जेजुनम और स्प्लीनिक फ्लेक्सर। अब kidney के पोस्टीरियर में अगर देखें तो उसमें होगा डायफ्राम और muscles of posterior abdominal wall. अब अपन आज का लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसको कहते हैं macroscopic structure of kidney, या फिर इसको ग्रॉस स्ट्रक्चर ऑफ kidney भी बोलते हैं। तो बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं मैक्रोस्कोपिक और माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर ऑफ kidney में। तो नीचे डायग्राम दिया हुआ है दोनों का। एक तरफ है macroscopic structure of kidney जिसको अपन ग्रॉस स्ट्रक्चर ऑफ kidney भी बोलते हैं, और दूसरी तरफ है माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर ऑफ kidney जिसको अपन हिस्टोलॉजी ऑफ kidney या फिर nephron भी बोलते हैं। अब macroscopic structure of kidney में मेनली थ्री पार्ट्स होते हैं। पहला होता है renal कैप्सूल, सेकंड होता है renal कॉर्टेक्स और थर्ड होता है renal मेड्यूला। तो जो फर्स्ट पार्ट होता है renal कैप्सूल, ये जो renal कैप्सूल होता है प्रोटेक्ट करता है kidney को किसी भी ट्रॉमा या किसी भी इंजरी से। अब सेकंड पार्ट है renal कॉर्टेक्स, जो कि रेडिश ब्राउन कलर की टिश्यू की लेयर होती है जो renal कैप्सूल और renal मेड्यूला के बीच में होती है। अब थर्ड है renal मेड्यूला, ये इनरमोस्ट लेयर है जो कि डार्क ब्राउन कलर की होती है। अब अपन कुछ पार्ट्स पढ़ लेते हैं जिससे आपको यूरिन का फ्लो समझ में आ जाएगा। फर्स्ट है renal पिरामिड्स, ये एट से एटीन कोन शेप्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं। सेकंड है renal पेपिला, जो कि renal पिरामिड्स के नैरो एंडिंग के साइड में होते हैं। इसके बाद आते हैं minor calyx and major calyx. इसके बाद आता है renal पेल्विस, जो कि फनल शेप्ड का स्ट्रक्चर होता है, जो कि थ्री से फाइव एम एल यूरिन को होल्ड करके रखता है और स्मूथ मसल से बना होता है। फिर ये renal पेल्विस के बाद आता है यूरेटर।
अब सबसे पहले ब्लड फिल्टर होने के बाद जो यूरिन फॉर्मेशन होगा वो आएगा renal पिरामिड्स में, फिर renal पिरामिड से वो renal पेपिला के थ्रू होके जाएगा माइनर कैलेक्स में, उसके बाद जाएगा मेजर कैलेक्स में, और मेजर कैलेक्स के बाद जाएगा renal पेल्विस में, और renal पेल्विस के बाद वो यूरेटर से होके यूरिनरी ब्लैडर में चला जाएगा। इन सबको आप डायग्राम में देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, और इनके बारे में कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं जिनको आप एक बार पढ़ लीजिएगा। तो यहीं तक ही था renal system का part-1। आई होप आपको इस छोटी सी वीडियो से थोड़ी बहुत हेल्प मिली होगी। अब इसके बाद इसके आगे वाले पार्ट्स आने वाले हैं जिसमें अपन nephron, यूरिन फॉर्मेशन जैसे टॉपिक्स पढ़ेंगे। अगर इस वीडियो से आपको थोड़ी भी हेल्प मिली तो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट करके अपने ओपिनियन ज़रूर बताना। हम मिलेंगे एक और नई फ्रेश वीडियो के साथ, और इस वीडियो का लाइक एम रखते हैं 100 लाइक्स। अगर इस पर 100 लाइक्स हो गए तो इसका पार्ट 2 भी निकाल देंगे।